हेलो, Hasan Law Study में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम चर्चा करने जा रहे हैं एक पक्षीय डिक्री रद्द करने के उपाय। CPC में सिविल प्रक्रिया संहिता 1908 में एक पक्षीय डिक्री रद्द करने डिक्री रद्द करने के उपाय, remedies in case of ex parte decree. एक पक्षीय डिक्री रद्द करने के उपाय CPC में सिविल प्रक्रिया संहिता 1908 के टॉपिक मैंने अभी बताया था एक पक्षीय डिक्री रद्द करने के उपाय। एक पक्षीय डिक्री रद्द करने के उपाय, ठीक, इंग्लिश में से कहेंगे remedies in case, remedies in case, ठीक है, remedies in case of ex parte decree, of ex parte decree. अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो मेरा चैनल नीचे रेड बटन दबाकर अभी अभी सब्सक्राइब कर लें, बिल्कुल निःशुल्क है। मेरे इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट भी किया करें। देखिए एक पक्षी, एक पक्षीय डिक्री, देखिए इसमें ऐसा होता है कि जो सिविल को केस होते हैं, सिविल केसों में दो पार्टी होती हैं, दो पक्षकार होते हैं, वादी और प्रतिवादी। अब प्रतिवादी अगर कोर्ट में हाजिर नहीं होता है किसी कारणवश तो एक्स पार्टी हो जाता है केस, तो उसी की रेमेडीज़ बताई गई है, उस, उसी का उपाय बताया गया रद्द करने का, कैसे रद्द किया जाएगा। आदेश, इसमें तीन उपाय हैं, देखिए पहले सुन लीजिए, तीन उपाय हैं, तीन उपाय हैं। पहला उपाय, पहला उपाय है कि आदेश 9 नियम 13 के तहत, आदेश, ध्यान से सुनिए, आदेश 9 नियम 13, ठीक, नियम 13 के तहत, तहत यानी कि अंतर्गत आवेदन, ठीक, इसके अंतर्गत जो एक पक्षीय आदेश हुआ है, डिक्री हुई है, डिक्री हुई है, उसे अपास्त करने के लिए आवेदन कर सकते हैं। दूसरा, दूसरा है प्रतिवादी द्वारा अपील। प्रतिवादी जो होता है वो अपील में जा सकता है, ठीक, अपील कर सकता है उसकी। और तीसरी रेमेडीज़ है, तीसरी रेमेडी है, उपचार है पुनर्विलोकन, रिव्यू, पुनर् पुनर्विलोकन, ठीक। ये तीन उपाय हैं। अगर डिक्री एक पक्षीय हो गई है तो ये तीन उपाय हैं, इन तीन उपायों के माध्यम से उसे हम कैंसिल करा सकते हैं, यानी कि उसे रद्द करा सकते हैं। अब देखिए इसमें पहला वाला ये जो आदेश आवेदन होगा उसके अंतर्गत जो नियम तेरह आदेश नौ है, एक पक्षीय डिक्री अपास्त करने के लिए आवेदन, इसके अनुसार एक पक्षीय डिक्री को अपास्त किया जा सकता है। इस प्रावधान के अंतर्गत सिर्फ प्रतिवादी ही आवेदन कर सकता है, प्रतिवादी ही आवेदन कर सकता है। अब देखिए इसके आधार कौन-कौन से हैं, इसके इस वाले के आधार कौन-कौन से हैं, दो आधार हैं इसमें, दो आधार हैं। जैसा नंबर एक, समन सम्यक रूप से तामील नहीं हुआ, जो उसे समन भेजा गया था प्रतिवादी को समन, वो तामील नहीं हुआ सही से, ठीक, पहला आधार ये है। दूसरा आधार है कि उसके अनु, उपस्थित ना होने का पर्याप्त कारण था, मतलब जो अनुपस्थित हुआ है वो उसके पास पर्याप्त कारण है। दूसरा है अगर वो अनुपस्थित रहा है, अनुपस्थित रहा है तो उसके पास कारण, अनुपस्थिति का कारण, उचित कारण, उसके पास अनुपस्थिति का उचित कारण है, ठीक। तो ये पहला वाला जो है आदेश नौ नियम तेरह के तहत आवेदन इन आधारों पर कर सकता है कैंसिल करने के लिए। पहला आधार ये था कि समन का सम्यक रूप से तामील ना होना। अच्छा, कैसे होगा ये? इसमें यदि प्रतिवादी समन की तामील सही तरीके से नहीं हुई है तो प्रतिवादी एक पक्षीय जो डिक्री हुई है उसे अपास्त करने के लिए आवेदन कर सकता है तथा कोर्ट उस आधार पर एक पक्षीय डिक्री को अपास्त कर सकता है, परंतु समन के रूप में वाद की प्रति नहीं थी, ये एक अनियमितता नहीं मानी जाएगी तथा इस आधार पर एक पक्षीय डिक्री को समाप्त नहीं किया जा सकता है।
दूसरा था अपर्याप्त कारण, वो पर्याप्त कारण उसके पास, यानी कि कोर्ट में वो हाजिर नहीं हुआ, उपस्थित नहीं हुआ, उसके पास पर्याप्त कारण है, सफिशेंट का केस है। तो अब क्या है, पर्याप्त कारण को संहिता में परिभाषित तो नहीं किया गया कहीं भी, कोई ऐसी परिभाषा नहीं है CPC में जो आपको बता दी जाए कौन सा कारण पर्याप्त है या कौन सा नहीं। ये तथ्य का प्रश्न है, ये तथ्य का प्रश्न है जो कि मामले की परिस्थितियों पर, सरकमस्टेंस पर निर्भर करता है, डिपेंड करता है। यदि प्रतिवादी न्यायालय में उपस्थित ना होने का पर्याप्त कारण बता देता है तो न्यायालय एक पक्षीय डिक्री को अपास्त कर देगा। ठीक, ये आदेश नौ नियम तेरह के अंतर्गत आवेदन के आधार की बात थी, ग्राउंड की बात थी, ग्राउंड्स के बारे में बताया था मैंने ये। अब एक बात दिमाग में और आ रही होगी, वो पर्याप्त कारण है कौन से? ये तो बता दिया कि पर्याप्त कारण अगर है और वो बता देता है तो न्यायालय मान ले कि लेंगे, वो कारण होंगे कौन से वो भी पता चले। हाँ, पर्याप्त कारण कौन से हैं? पहला है गाड़ी का देर से आना, गाड़ी देर से आई इसलिए न्यायालय में उपस्थित नहीं हो सके। वकील का डायरी में गलत तारीख ले लेना या लिख लेना, ये कारण हो सकता है कि वकील साहब से डायरी में तारीख लिखने में गलती हो गई। प्रतिवादी का बीमार होना, अगर प्रतिवादी बीमार होता है, उसके पास सर्टिफिकेट है, मेडिकल दे देता है अपना, वो भी स्वीकार कर लिया जाएगा। अवयस्क के अभिभावक की उपेक्षा, अगर नाबालिग है और उसका जो संरक्षक है, उसका जो अभिभावक है वो उपेक्षा कर रहा है तो ये भी पर्याप्त कारण माना जाएगा। तारीख के संबंध में सद्भावपूर्वक गलती, धोखे से प्रतिवादी ने कोई दूसरी तारीख नोट कर ली, लिखी कि तेरह तीन, तेरह मार्च, तेरह तीन शॉर्ट में लिखी तेरह तीन दो हज़ार बीस, लेकिन धोखे से उतार के ले गए तेरह पाँच दो हज़ार बीस। कहीं भी कोई गलती हो गई तो ये सद्भावपूर्वक गलती मानी जाएगी और इसे पर्याप्त कारण माना जाएगा और इससे डिक्री अपास्त कर दी जाएगी। अब वो कारण जो अपर्याप्त हैं, जैसे अधिवक्ता की उपस्थिति, उपस्थित होने में असमर्थता मात्र। अब कोई प्रतिवादी कहे हमारा अधिवक्ता उपस्थित नहीं था, ये पर्याप्त कारण नहीं है। दूसरा, जानबूझकर देरी करना, सब कुछ मालूम है, सम्मन तामील भी हो गया, उसके बावजूद भी जानबूझ की गलती कर रहे हैं, तो ये पर्याप्त कारण नहीं होगा, डिक्री अपास्त नहीं की जाएगी। अब दूसरा देखिए, प्रतिवादी अपील। अगर डिक्री एक पक्षीय पास हो गई है तो अपील बाई डिफेंडेंट यानी कि प्रतिवादी द्वारा अपील की जा सकती है। प्रतिवादी को एक पक्षीय डिक्री अपास्त कराने के लिए धारा छियानवे दो में अपील का अधिकार दिया गया है। धारा छियानवे दो में, ठीक, अपील का अधिकार दिया गया है CPC में। इस धारा के तहत प्रतिवादी अपील कर सकता है और अपनी बात उसमें दे सकता है। तीसरा है पुनर्विलोकन। पुनर्विलोकन में, रिव्यू में प्रतिवादी को एक पक्षीय डिक्री को अपास्त कराने के लिए तीसरा उपचार ये आदेश सैंतालीस में दिया गया है। ये आदेश सैंतालीस, ये ध्यान देने योग्य बात है, ध्यान से देखिए। सैंतालीस के द्वारा दिया गया है। आदेश सैंतालीस के तहत प्रतिवादी एक पक्षीय डिक्री जो एक्स पार्टी हुई है, एक्स पार्टी डिक्री, उसके विरुद्ध उसी न्यायालय जिसने उस डिक्री को पारित किया है में पुनर्वलोकन का आवेदन कर सकता है। मैं जिस न्यायालय ने वो डिक्री पास की है, जो डिक्री मतलब एक पक्ष में दी है, उसी न्यायालय में वो पुनर्वलोकन का आवेदन दे सकता है आदेश सैंतालीस के अंतर्गत। तो आज के इस वीडियो में मैंने चर्चा की, बहुत अच्छा सा टॉपिक था, एक पक्षीय डिक्री रद्द कराने के लिए कौन से उपाय हैं। ये उपाय आज मैंने तीन उपाय बताए हैं। अब मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय। जुड़े रहिए Hasan Law Study के साथ।